तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. तो भाई जैसे कि मैंने आपको सुबह वाली वीडियो के अंदर बताया कि अगर आज bray wyatt जिंदा होते तो bray wyatt आज अपना थर्टी सेवन्थ बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे होते। अनफॉर्चुनेटली वो आज के दिन है नहीं, लेकिन भाई bray wyatt का बर्थडे तो आज पड़ता है। तो WWE ने भाई पोस्ट करा था इसको ही लेके एक ट्वीट एंड इसके ऊपर Alexa Bliss ने कोट करके अपना रिएक्शन शेयर करा है। WWE ट्वीट करती है, remembering Windham Rotunda known to WWE fans as Bray Wyatt today on his birthday. तो यहाँ पे भाई इसको कोट करती हैं Alexa Bliss एंड लिखती हैं, we miss you Windham, happy birthday, and एक वाइट हार्ट की इमोजी है। तो Alexa Bliss भी भाई अपनी तरफ से bray wyatt को हैप्पी बर्थडे विश करती हैं। वैसे आपको मालूम ही है कि भाई Alexa Bliss and Bray Wyatt की स्टोरी कितनी इंपैक्टफुल थी, भले उस टाइम लोगों को पसंद नहीं आई, लेकिन अभी लोग इस चीज़ को एक्नॉलेज करते हैं कि भाई मज़ेदार तो थी because twist and turns काफ़ी सारे थे। तो Alexa Bliss का भी काफ़ी मेजर रोल रहा है bray wyatt के करियर में। अब अभी के हिसाब से भाई bray wyatt तो है नहीं इस चीज़ को आगे कंटिन्यू करने के लिए, लेकिन इनकी लेगेसी, इन दोनों के साथ में वर्क करने वाली जो लेगेसी बनी भाई वो हमेशा याद रखी जाएगी, स्पेशली जब uncle Howdy Wyatt six faction आ जाएगी तब भी। अभी के हिसाब से भाई अगेन एक बार फिर से मैं अभी bray wyatt को हैप्पी बर्थडे की विशेष दूंगा, आप लोग भी कमेंट सेक्शन के अंदर लिख सकते हो। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि भाई king and queen of the ring के स्टेज को लेकर। वैसे तो मैंने आपको दिखाई रखा कि king and queen of the ring के स्टेज का क्या हाल है एंड आपको पता भी है कि वह कैसा दिखने ही वाला है, लेकिन अभी के हिसाब से मैं आपको दिखा देता हूँ एक Final look जो कि फाइनल हो चुका है कंप्लीट, वो आप लोग देख सकते हो अपनी स्क्रीन के ऊपर। सेम स्टेज है हर साल की तरह ही एंड यहाँ पे लाइटिंग का थोड़ा सा चक्कर रहता है भाई, वैसे तो लाइटिंग ठीक करते हैं लेकिन अभी रिसेंट में टीकेओ वालों ने काफ़ी बजट कट करा, तो देखना होगा यहाँ पे लाइटिंग का क्या सीन है। सऊदी में देखो ये जो सुपर डोम है अच्छा है, बड़ा है, लेकिन ये इतना ज़्यादा पैक्ड है ऊपर, पता नहीं भाई कैसी जाली जाली सी लगी हुई है। ये चीज़ थोड़ी सी इसको वेयर्ड बनाती है मेरे हिसाब से, वो थोड़ा सा अलग सा ही लगता है कि ये क्या टेंट हाउस है क्या, लेकिन ठीक है इसके बावजूद अच्छा है भाई अभी के हिसाब से। ये है king and queen of the ring का स्टेज एज यूजुअल हमेशा की तरह, बस कहने का मतलब है कि ये अभी कंप्लीट हो चुका है। तो ये है एक final stage update king and queen of the ring 2024 को लेके। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि WWE के अपकमिंग इवेंट्स को लेके। अब अपकमिंग मतलब ये नहीं कि भाई जस्ट जो अगले इवेंट्स होने वाले हैं, अभी तो WWE ने ऑलरेडी काफ़ी सारे इवेंट्स अनाउंस कर दिए हैं। मैं बात कर रहा हूँ लॉन्ग टर्म इवेंट्स की कि WWE के लॉन्ग टर्म प्लान्स क्या हैं अपने अपकमिंग इवेंट्स को लेके। तो भाई एक्सपेक्ट आप लोग ये करो कि और भी multiple events WWE two night event बना सकती है। लाइक मैंने आपको जस्ट इससे पहले वाले वीडियो के अंदर बताया कि WWE ने अनाउंस करा कि समर स्लैम 2026 एक टू नाइट इवेंट होगा, यानी कि समर स्लैम 2024 एक सिंगल नाइट इवेंट होगा, 2025 भी, लेकिन 2026 से समर स्लैम की काया पलट हो जाएगी। ये जो कहने वाली बात थी अब तक कि भाई रेसलमेनिया की तरह है समर स्लैम, गर्मियों का रेसलमेनिया है ये, तो वो सिर्फ कहने वाली बात नहीं बल्कि एक्चुअली में प्रैक्टिकली WWE आपको करके दिखाएगी 2026 से मिनेसोटा मिनियापोलिस से। उसके बाद समर स्लैम हर साल आपको टू नाइट शो देखने को मिलेगा। अब सिर्फ समर स्लैम नहीं बल्कि आप एक्सपेक्ट करो कि WWE और भी अपने इवेंट्स को टू नाइट इवेंट बना सकती है। इसके पीछे का सबसे मेन रीज़न यही है कि भाई WWE को टू नाइट इवेंट से बहुत प्रॉफिट होता है। लाइक एक सिंपल सी बात है कि जो टिकट सेल्स है भाई वो मल्टीपल हो जाता है, सीधा टू एक्स।
उसके बाद भाई अलग अलग प्रॉफिट है, बहुत कुछ चलता है। लेकिन हाँ, पहले लोगों को बिलीव नहीं हुआ था कि रेसलमेनिया कभी भी एक टू नाइट Extravaganza बनेगा, रेसलमेनिया भी बन गया। समर स्लैम लोग एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे because लोगों को लग रहा था कि नहीं भाई रेसलमेनिया की बात अलग है, रेसलमेनिया तो हो गया, समर स्लैम नहीं होगा। बट अब समर स्लैम भी हो गया, दो साल बाद ये चीज़ आपको एक रेगुलर ऑकरिंग देखने को मिलेगी। लेकिन भाई अब सिर्फ समर स्लैम ही नहीं बल्कि आपको आने वाले कुछ और इवेंट्स लाइक रॉयल रंबल या फिर मे बी सर्वाइवर सीरीज भी टू नाइट इवेंट बनते हुए दिखा। कोई अपडेट वगैरह नहीं है, प्योर स्पेकुलेशन है बिकॉज पहले भी स्पेकुलेशन ही थी, लेकिन अब ये चीज़ बहुत सेंस बनाती है। लेकिन ये थोड़ा सा बिलीव करना मुश्किल है कि सर्वाइवर सीरीज टू नाइट इवेंट बने बिकॉज रॉयल रंबल का तो चलो समझ भी आता है बिकॉज एक तो वुमेन्स रंबल मैच में इवेंट कर सकता है, दूसरा कि मेंस रॉयल रंबल मैच में इवेंट कर सकता है, नाइट वन नाइट टू की बात कर रहा हूँ। लेकिन सर्वाइवर सीरीज का कैसा होगा वो मुझे नहीं पता। फिर कुछ लोग बोलेंगे कि भाई सर्वाइवर सीरीज वॉर गेम्स एक नाइट को मेन इवेंट करेगा मेंस वाला और दूसरे वाले को वुमेन्स वाला करेगा। तो देखते हैं भाई अभी होता है या फिर नहीं होता है। लेकिन हाँ, ये भी जरूर पॉसिबल है, नाइन्टी नाइन परसेंट पॉसिबल है कि डब्ल्यू डब्ल्यू रॉयल रंबल को भी टू नाइट इवेंट बनाए। लेकिन अब यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि क्या ये एक ब्लंडर होगा, बिकॉज किसी भी चीज़ के लिए एक्साइटमेंट तब बनती है जब वो चीज़ रेयरली हो। रेसलमेनिया साल में एक बार होता है, टू नाइट इवेंट होता है, काफ़ी रेयर है, इसलिए उसके लिए एक्साइटमेंट ज़्यादा बनती है। अब समर स्लैम भी टू नाइट इवेंट होगा तो स्टिल आई बिलीव कि एक्साइटमेंट होगी और ज़्यादा हो जाएगी, कम नहीं होगी, ज़्यादा हो जाएगी। लेकिन देन अगर ये चीज़ रॉयल रंबल के लिए भी हो जाती है, सर्वाइवर सीरीज के लिए भी हो जाती है, या फिर जस्ट इमेजिन कि डब्ल्यू डब्ल्यू इंटरनेशनल इवेंट करा रही है कोई और वो वाला इवेंट भी भाई ये टू नाइट करा रहे हैं, तो देन तो वो जो रेयरनेस है वो खत्म हो जाएगी एंड इस वजह से वैल्यू भी कम हो जाएगी टू नाइट इवेंट्स की। तो आप क्या सोचते हो इसके बारे में, ऑनेस्ट रिएक्शंस कॉमेंट करके बताना। खैर अभी ये दूर की चीज़ है थोड़ी, बिकॉज समर स्लैम ही भाई दो हज़ार छब्बीस के लिए अनाउंस करा, उसके बाद में भी आपको कुछ देखने को मिले, या फिर जस्ट इमेजिन अगर ऐसा हो कि डब्ल्यू डब्ल्यू समर स्लैम दो हज़ार छब्बीस आने से पहले ही रॉयल रंबल दो हज़ार छब्बीस भी टू नाइट इवेंट अनाउंस कर दे, तो फिर आपका रिएक्शन क्या होगा कमेंट करके बताना। ये चीज़ पॉसिबल है, टॉक से इसको लेके इंटरनेट पे फैंस को ऐसा लगता है, बिलीव है, तो आपको क्या लगता है आप लोग भी अपने रिएक्शंस कॉमेंट करके बता सकते हो नीचे कॉमेंट सेक्शन के अंदर। बात करते हैं गाइस हम लोग अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में एंड brock lesnar के फैंस भाई इस न्यूज़ को ध्यान से सुनना आप लोग, आप लोग के लिए न्यूज़ है, अच्छी भी न्यूज़ है, साथ में थोड़ी सी बैड भी न्यूज़ है। बैड न्यूज़ तो मैं ज़्यादा नहीं कहूँगा बिकॉज इवेंचुअली ये चीज़ आज ना कल होने वाली है, तो बैड तो क्या ही इसमें सबके साथ होती है। और ये है भाई न्यूज़ रिटायरमेंट को लेके, लेसनर के रिटायरमेंट को लेके, एंड ये समर स्लैम दो हज़ार छब्बीस से रिलेटेड है। अभी आप समझ गए होंगे, मोस्ट लाइकली कंफर्म मानो अब तो मोस्ट लाइकली क्या ही है, ब्रॉक लेसनर समर स्लैम दो हज़ार छब्बीस के अंदर रिटायर होंगे। पहले रेसलमेनिया इकतालीस रूमर था कि वो मिनेसोटा से होगा एंड लेसनर वहीं से बिलोंग करते, तो लोगों को लगा कि रेसलमेनिया इकतालीस यस फाइनल डांस brock lesnar के लिए, उसके बाद वो रिटायर हो जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। अब समर स्लैम दो हज़ार छब्बीस होगा मिनेसोटा से, तो मिनेसोटा जो अगला मैसिव इवेंट होस्ट करेगी वो समर स्लैम दो हज़ार छब्बीस करेगी, टू नाइट इवेंट, एंड यहीं पे लेसनर रिटायर होंगे, यानी कि वो अपने क्राउड के सामने फाइनल रिसेप्शन लेंगे, फाइनल मैच रसल करेंगे एंड टू नाइट समर स्लैम है तो भाई इससे बड़ा समर स्लैम क्या ही हो सकता है। हिस्ट्री का बिगेस्ट इवेंट होगा ये समर स्लैम की हिस्ट्री का। तो अभी के हिसाब से भाई लेसनर वहीं पर जाकर रिटायर होंगे, ये तो आप कंफर्म मानो। अब ये तो बैड न्यूज़ है, लेकिन इसमें गुड न्यूज़ ये है कि हमें और ज़्यादा टाइम मिल गया। लाइक अभी हमें पता नहीं था कि लेसनर कब रिटायर हो जाएं। सपोज करो लेसनर वापस आते हैं, उसके बाद रेसलमेनिया 41 में रिटायर हो जाते हैं। अगर रेसलमेनिया 41 में नहीं भी होते तो लोगों को लगता है कि रेसलमेनिया 42 में रिटायर हो जाएंगे, तो वो जो एक अंदर से डर रहता है, धुक धुक वो बना रहता है लेसनर को लेकर। लेकिन अब वो चीज़ थोड़ी तो कम हो गई, बिकॉज अभी 2024 स्टिल आधा पड़ा हुआ है, 2025 पूरा पड़ा है, 2026 आधा पड़ा है, यानी लगभग दो साल तो एटलीस्ट और हैं लेसनर के। एंड 2026 फाइनल ही होगा लेसनर का, बस समझ लो आप वहाँ पे लेसनर समर स्लैम में जाके रिटायर हो जाएंगे। अब ये दो साल बचे तो दो साल ऑब्वियसली बात है लेसनर हर इवेंट में तो कम्पीट नहीं करेंगे। इन दो सालों में मुश्किल से लेसनर भाई तीन फ्यूड दे रहे तो बहुत बड़ी चीज़ हो जाएगी। तो गिने चुने कुछ फ्यूड्स बाकी लेसनर के। कहने का मतलब है कि गुड न्यूज़ भी है, बैड न्यूज़ भी है। गुड न्यूज़ ये है कि दो साल है हमारे पास, लेकिन बैड न्यूज़ है कि लेसनर एक फुल टाइमर नहीं है, इसलिए दो साल लेसनर के फैंस के लिए तो यूं बीत जाने वाले हैं बिना ब्रॉक लेसनर के। एंड जब ये टाइम बीतेगा 2026 का समर स्लैम आ जाएगा, अगस्त आ जाएगा स्टार्टिंग, तो देन मिनेसोटा के अंदर लेसनर अपना आखिरी मैच रेसल करेंगे एंड वहाँ से रिटायरमेंट की तरफ आगे बढ़ेंगे, आई मीन डायरेक्ट रिटायर हो जाएंगे। तो अभी के हिसाब से भाई ये लेसनर को लेकर एक बैड न्यूज़, साथ में एक गुड न्यूज़। अब आप इसको किस पीओवी से देखते हो वो आपके ऊपर है, क्या है आपका परसेप्शन, क्या आपको लगता है कि लेसनर को और ज़्यादा रसल करना चाहिए समर स्लैम 2026 के बाद भी, या फिर आपको लगता है कि समर स्लैम 2026 फाइनल मूव होना चाहिए लेसनर का, सही होना चाहिए। मुझे तो ये लगता है भाई 2026 ही लास्ट होना चाहिए समर स्लैम। आपको क्या लगता है आप लोग कमेंट करके बताना। फिलहाल के हिसाब से भाई आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसको गुड न्यूज़ के तौर पर लेते हो या फिर बैड न्यूज़ के तौर पर, कि ये एक बैड न्यूज़ है कि लेसनर रिटायर हो जाएंगे दो साल बाद, या फिर एक गुड न्यूज़ है कि अभी दो साल और बाकी है। फिलहाल गाइस इस वीडियो के लिए बस ये कुछ अपडेट्स है। आई होप सो आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो, मिली हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, ताकि आने वाले टाइम के अंदर आपको और भी ऐसे ही WWE की न्यूज़, रूमर, अपडेट सब कुछ टाइम टू टाइम जानने को मिलते रहे। फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। ज्वाइन कर सकते हैं Whatsapp channel को, उसके भी लिंक है डिस्क्रिप्शन में। बाकी मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।